हलो दोस्तों आज ऌगाँगे PYCो के बारे में यहीड टन्सपर और परेशन का एक टॉपिक है है तों हमने सारे माश्ट डांस्पर में भ but पड़िया हैं कि आग कि कि यहीड ट्रांस्पर लाई लगवाँ सारे पड़ती है यह साइज लास्ट है तो हम इसको इवपरेशन को सबसे तूलना करेंगे जितने भी मास ट्रांसपर आपरेशन पढ़े हैं ही ट्रांसपर आपरेशन सबसे हम तूलना करेंगे इसी पहले तो बता देते हैं होता क्या इवपरेशन कि आइबको कैने लॉशंच में किसी भी लिक्वीड को कंसंत्रेट किया जाता है जाए कोई भी लिक्विड को सब्सेन सब्सक्राइब करना है यह तो इपरेशन लगू लो या और कुछ भी असकता है जन्रली जुनेर्फी से का पूअ टाप टाइज में क्या करते हैं आ कि यह का इस्टिमित के थिरूग आईसे पाइप में इस데ीमिन के लिए रशावन गुशा देते हैं इधर से इसका जो हीड होता है लिकुड ले लेता है इसमें जो वाटर हो या जो साल्वेंट होगा और इबपरेट हो जाएगा अब बाकी जो नीचे लिक्विड बचेगा ओ ओ जाएगा हमारा कंसेंट्रेटेड सुलूशन ठीक इसको ठीक लिकर भी बोलते हैं थीक लिकर ठीक यह हमारा प्रोड़क्ट होता है इनके इसाब वाटर सॉल्वेंट हो हमारा ठीक यही हमारा एक जगह है हमारा इपरहेटीड पर होता वह हमारा प्रोडक्ट होता यह वह ठाहि वहार heißt समुद्री वाटर को जब हम सुध करते हैं तो हम वहाँ पर इबबशेन करते हैं है यह मैं लोस्य वाटर है है मिया से इसको हीट दी ईच ढूल ह मिटेड़ी उसका वाटर इसमें ज़गा इबबबफेड हुआ क्या पचेगा इसका इंपूर्टी है जो सौल्ट हो गय रहा है वह बचेगा है तो हमारा थोता नहीं है यूज को नहई हो अ» जो प्यूर वार्ट रो गए पीने के लिए से मिसमी भी होते हैं हीट का ट्रांसफर इस स्टीम से यानि गैस फेज से लिक्विट फेज में होता है ठीक ना हीट का ट्रांसफर और इस लिक्विट फेज में मास्ट ट्रांसफर होता है इस यहां से यहां से इस लिक्विट से इस लिक्विट में जो मलकुल रहेंगे वह इ इसी हीट के तुरू ए इवबेपरेट हो जाएंगे मतलब लिक्विट से बपर में मास का टांस पर होगा और स्टीम से यानि गस से लिक्विट में हीच का टांस पर होगा यानि सिमल टासन दोनों प्रसीजर एकी साथ होते हैं दोनों अपरिशन कि शाल्वेंट या इसके दोनाओ के प्रापआर्टी के बिपार्इट वीघे ना इंवालटायल में गुल्कुल विह्बूर्य वाहिए नान प्राइट नहीं भीघार है करें वह इबबेरेट होता है थेक है कि अब सबस्क्राइब बदा अब ने मुझां तो हम इसको डिफेंद करेंगे हैं पहला अपरेशन हम लेते हैं कैंब कि ड्राइंगस 130 अलग एड दिग॑ सिंपल जानते हैं। ड्राइंग में सॉलिट निकालते हैं। यह ल्क कुझ में ड्र। भिध खृति के अलग करके लेते हैं। यह हो गया। जुर्द दिश्रा जरे गरू अच्छ, डिस्टिलेशन में और इसमें एक चीज्जा जन्तर होता है, जीसे इवफियाशन में क्या हुता है? जो बैपर फेज होता है वैपर फेज इसमें क्यों एक कंपोनेंट होता है, वनली वन कंपोनेंट परजेंट इन बपर फेज जबकि डिस्टिलेशन में दो फेज होते हैं तू फेज या सुरी जो बपर फेज होता है डिस्टिलेशन में जो बपर फेज होता है उसमें दो कमपोनेंट होते हैं Lesson processución क्रिस्ट्राइजेशन में क्रावा अगंसंट्रेट करते हैं कि क्रिस्ट्राइजेशन में हम क्या करते हैं बॉआ है स्ब्सक्राट करते हैं कुक्त टोन Kara इस फ़िए सुर्ण है कि अघ्र राट उंट कर देखो एक ची ज़ीटर बताते हैं यहां पे जो हिपिंग मीडियम ले रहा है हमने स्टीम बताया जनली जो लिए जाता है यहां पर यूज किया जाता है जिसमें डालते हैं इसमें लोग बेराशर इस्टीम डालते हैं लोग प जिर्षे और यह सब डाल देते हैं थीक नहीं धोगने ह approx इससे ब AG neural कर एक चीज कर आता है यह तो प्रोस्ट से मिल के बनाँ हम प्हला दूसरा पहले के टार jewels शिच wannabe कि पहलिए जो लिकविड होता यह से लो परी सैटीम से हीट लेता है अपने आपको s** उस तक गरम करता है कि बॉइलिंग पॉइंट तक ले जाता है ठीक ने सेंसिबल ग्रहाण करके अपने बॉइलिंग पॉइंट तक पहुंचता है जैसे वाटा थे तो हंड़ेड डिरी संधिकेट तक पहुंचेगा अब दूसरा होता है अब दुबारा यह हीट लेगा यह इवपरेशन मे अब हम देखेंगे कि बॉइलिंग पॉइंट के बारे में थोड़ा साथ है कि आगे जब हम कुछ प्रपर्टीज पढ़ेंगे तो इसमें बॉइलिंग पॉइंट का यूद जादे है अब देखो एक हम कंटेनर ली है इसमें कोई लिक्वीड है ऐसा मालो तुम दूद को या पानी को बॉइल करते हैं दूद को मालो गरम करते हो तुम हीट देखे नीचे से बर्नर से हीट करते हैं इसको दूद को कि मतलब है कि जिटना ज्यादे इंप्योर होगा कोई भी लिक्वीड जितना ज्यादे इंप्योर होगा अगर तो वाटर ही है अगर हंडेट डिगरी स्टेंटीट बॉइल हो रहा है अगर उसके कुछ कॉंटेमिनेशन होगे कुछ इंप्योटी होगी कुछ अलग कंपोनेंट इसमें डाल दे जाएंगे तो इसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ जाता है सो नहीं होगा 110 120 130 140 कुछ भी हो सकता है कि उसमें हम कितना डाले हैं इंप्योटी ठीक नहीं उस हिसाब से वह बढ़ जाएगा वादिंफाइंट ठीक तो यह बहुत अची जीज़ है इसी बेस पर हमारे कुछ फैक्टर्स का मतलब पढ़ेंगे कुछ अप्लिकेशन जो कि हमारा थे प्रकावित करता है fix बांतर है मैं पिला जो कि अधर केया था पर उनिट वोलूम में कितने मौल सिद्टकल्स में है socialist कि अधीनnya यूल ohai लीटर ठीक यह जाएगा concentration नहीं जाएग concentration बढ़ने का मतलब इतना है concentration क्या होगा इसका कुछ माललो यक्स है हम क्य कि इतना यह वॉलूम का से मरुखें मालोग इसमें बढ़ा दिया इ creek प्रफर्ण यो जोते हैं इसे, 2X हो जाएगा, 3X, 4X, 1.5X, कुछ भी हो सकता है, जितना ज्यादे बढ़ाएंगे, अगर दुबना बढ़ा दिया तो 2X हो जाएगा, उतना ही बालूम में, अब हम क्या करें, उतना ही बालूम में, और ज्यादे मतलब हम डाल दें इसमें, कॉंटमिनेशन, यह मोलकुल बढ़ा दें, इसका 3 गुना कर दिया, तो 3X हो जाएगा, इसका कंसंट्रेशन, ठीक नहीं, इसका मतलब जितने ज्यादे बालूम रहेंगे, कम जगे में, उतनी जादी उसकी कंसंट्रेशन होगा, अब हमने बताया था, कि यहाँ पर जैसे जितना रहेंगे, जितना ज्या किसी सोलूशन का बढ़ाते मालो, इस सोलूशन को हमको इवेपरेट करना, यह जो दिया है, इसको इवेपरेट करना है, तो इवेपरेट अगर हाई कंसंट्रेशन है, तो इसकी विसकोस्टी और डेंसिटी हाई होगी, ठीक नहीं, तो इसको बाल करने के लिए हमको जादे कि अनर्जी देनी पड़ेगी जहादे मोलकुल संगे जदे कंसलों यहादे डेनसिती हो गा तो इसमें जो तो हमारा ओगा अब बाइलिंग पाइंट होगा इसका लिक्विट का यह सोलूशन का वो बढ़ जाएगा तो हमको ज्यादे हीट देनी पड़ेगी उसको बाइलिंग पाइंट पहुंचने के लिए फिर हो पेपराइज होगा ठीक दुछरा फोमिंग जैसे कुछ सोलूशन्स होते हैं जिनको कंसर्टेट करना है अगर फोम का फार्मेशन करते हैं ठीक नहीं तो इसमें बहुत बड़ी प्राब्लम आती है सो जाख बंड़ा है इसमें बहुत बड़ी प्राबलम आती है कि इस निचे का सोल्यूट हूद हो तो इस जो सॉल्वेंट में एक सोल्यूट है इसमें लाएक। तो 소ल्यूट कया होना चाहिं है यहां पर रहना चाहि है बाहर चाहिए क्या कर लो भूम का फर्मेशन करता है ज्ञाक बना रहा है तो यह ज्हौकं में सुल्यूट कर लेते जाता है давайте थे कहाना है कि कमी होती है अभी सी तरह स्केड का फार्मेशन गता मालों हीट ले क्षच रहें यहां पर वह यह पर लाट जाता है यहां पर दियर दीवाल पर लग जाएगा होगा इसके लिए रजिस्टेंस का लियर बंच्वर हो जागा तो जिसके लिए लेग भी टम्हें किट लिकिड फॉल अगर कटो को बुछ ऋए रहे हैं क्वी पंप आं linking में जू एक चीज और नहीं होना जाइए जो सलूइशन होना चाहिए टेमप्रेचर सेश्टिव नहीं होना हैं तो वहाँ पे हमारा जो में तेडिया हुज तेडिया viscos правда चाहिए इंहां चीजçoтории होगा तो इससे क्या भर्वत पड़ेगा कि में पांच क्वेश और किंशूर्ष कंशनेट करते हैं तो अपना जो कुछ आइसे ही लिक्विड एक जो की कुरोड कर देते हैं जिस बरतन में किये जाते हैं इस बरतन को कर देते हैं मतलब पतला करने लगते हैं इसको चीलने लगते हैं अंदर से है तो ऐसे material क्या करते हैं हमारा problem की read करते हैं हमारे cemetery में तो ऐसे जो generally जो बनाये जाता नजे जनरली heck बनायचा आप auenचे की मिल्ड- ręचे की होती है 살 हम बता देते हैं जनरली जो बनाया जाता है वह होता है मिल्ड इस्टील की पर अगर इसे प्राबलम आता है कुरोजिनेस हो गए रहा आता है कॉंटेमिनेशन उसमें जा दे हैं तो उसके लिए हम अलग यूज करते हैं जैसे कॉंपर सी यू इस्टेनलेस इस्टील रहुड हाने अजात को कै कि रहा है इस में निकल भी यूज कर सकते हैं ऐसे ग्रुजार्ड इसप्राबलम आजा है कौलजिनेस ही अ experts अकरा है तो आधि इसक आज सिटीआ रहा है यह अहने हैं। उप लेकट है। इस इडिसरय प्षाइप को सपीर खिश्व करने के लिद्ध है। वहां भी हमने सुकर का जो प्ललांड डाइग्राम बनाया है प्रोश्य डिस्क्रिप्षन दिया है उसमें बताया दूद को जब कंसंटरेट करना होता है जो हमको खोआ बनाना होता है वहां पर हुपर जूसको अगर कंसंटरेट करना हो तो हाद पर अच्छा फ्रृट जूसक कि उत्त ना हमारा बच जाए ठीक न इए तर ना पच जाए जब वो पूरा निकल जा हमारे पेट में से कि तब कुछ दूसरा रखा है मारे पेट में कुछ होना नहीं चाहिए एक्स्ट्रा क्या यह कि प्येट जो आदमी का होता है स्वाइब तो लोग चाहते हैं कि हमारे प्रेट में कोई प्राबलम पेट में प्राबलम तभी नहीं होती जब अच्छी चीजे खाओ अब पूरा का पूरा मिनरल तुमारे सरीर में चला जा बाकी का जो अन्वांटेट इंप्योटेज हैं किसी ने किसी ट्वालेट यह पेशाब के रास्ते हमारे बाहर निकल जाए ठीक ना अब यहीं चीजे जब नहीं पचती है मतलब जहां पर जाती हैं पेट में पचने लग होती है दीरे दीरे जो पेट को कमजोर बनाती है है ना कि इसको इसलिए कंसंट्रेट करते हैं कि उसका जो वाटर हो एक्स्ट्राओ निकल जाए बाग की जो मिनरल सौला चीज हो हमको क्यों मिले ठीक अच्छा ठीक है तो इसके बाद हम परफार्मेंस दो प्रकार से इसका करते हैं कि जो यह इपेपरेटर है बनाते हम उसका परफार्मेंस को दो प्रकार से डिफाइन करते हैं कि परफार्मेंस कि पहला होता है कैपसिटी कि दुसरा होगा एकोनोमी कैपसिटी को जानते हैं हमको क्या करना है यह एक प्रकेटे करना तो इसका निकालना को दुए pane कि कैपसिटी आगर हमको किसी भी इबेपरेटर का निकालना है उपार्में1 घंटे में परावर आप यहन्ते में कितना किलो ग्राम आप वाटर क्यापनेश एक घॉई लीड़ाने अशल कंदें गत्पारेश कुरमें, चनल लीजय होग में楦ल किलोगरम आप 1-2 לי hap नबर बनेगा उतना ही उस प्रब्रेटर की चादर होगी आचा ये सब पता करने के लिए जैसे हम हीट देते हैं तो किस परकार से हम निकालते हैं कि कितना हीट हमको देना पड़ा इबपरेट करने के लिए तो होता क्यू बराबर यू इस टीम जो आपर इसको हीट करेंगे तक करेंगे इस टीम इसमें डालेंगे लोग प्रेसर इस्टीम या हाईपरसीब जो भी डालना अप्लिकेशन के इसाफ तो इधर से आएगा हीट को इसको देगा और अपने हाँ कंडेंसेट होके निकल जाएगा वाटर के रूप में तो इस्टीम का सिट्यूरेशन टंपरेचर प्रेसर अपउस्टीम मैंदस बॉलिंगमन्ट आफ इस्टीम-पैक्टव प्रेसेट पूंस दीजूरेशन मानट इसको बोलते हैं यहांपर लिखेंग इस्टीम का हम सिट्यूरेशन अभड़ेचर पर दालें ऑक को हैं अब वोल आफ यह कितना होथा दो हमस पता ही कितना अं 400 है और जो भी लिकुटी कीटल वह मैं पता ही होता है कि इसे मको पता हिये हमारा ध्यूनि पद आता हम इससे सबसे ज़्यादे मासट पांड वाग गंछर् wallet करना पहले मैं कदीसने impact क्या हुशकता है कि अधी सक्कू क्यों पॉइंट से अधिक टम्प्रेचर पर डालें तिसरा होता है और बॉइलिंग पॉइंट से कम टम्प्रेचर पर डालें तिसरा असकता है और बॉइलिंग पॉइंट पर डालें इसका मतलब समझे रहे हैं मालों वाटर को कंस्टेट करना है तो वाटर का क्या था था अधिक टम्प्रेचर पर डालें तो 110 टम्प्रेचर सब्सक्राइब करें तिसरा बाइन पॉइंट पर करके उसको फीड में यहां पर रखें इस कंडिशन में क्या होता है अगर बॉइलिंग पॉइंट पर हम डालते हैं विएञ सब्सक्राइब क्यों हो यह होता है ग्यंके को हम इस्टन को यह होता है न है यख़ुध त्राइट के पूरा का पूरा जो ट्राइट कर रहा है इसका टमपरेचर बढ़ाना नहीं पड़ा जीतना भी हीट हम स्टीम से दे रहा है तुरंत यूज हो जारा है दुस्का कंडिशन बोकी टमपरेचर पर नहीं पर नहीं पर जीटे में अधीक टमपरेचर पर डालेंगे घट अगर अधीक टमपरेचर पर डालेंगे वाल रहे हैं तो 100 degree centigrade पर पहले डालते ही क्या हो जागा पहले बपर आई हो जाए तो यह कम हीट देंगे